आज हम लोग बात करते हैं कुछ mathematical notation और functions की जो किसी भी algorithm के analysis में very often use किया जाता है as well as computer science in general भी इनका काफी ज्यादा इस्तेमाल किया जाता है तो अगर mathematical notation और function के बारे में आपको जानकारी रहेगी तो आपको algorithm को analysis करना या अगर computer science field में आप काम कर रहे हैं तो आपको काफी easy हो जाएगा यह तो फर्स्ट वी टुडेश टॉडेश्ट टॉपिक इस mathematical notation और function अब इसमें देखिए जैसे सबसे पहला पहला हम लेते हैं पहला क्या है आपका floor and ceiling function this is called floor and ceiling functions इसमें क्या होता है कि let x be any real number then x lies between two integers called the floor and the ceiling of x तो अब इसमें क्या होता है कि जैसे x अगर कोई real number है तो अगर हम इस तरह लिखेंगे x ये तो ये क्या कहलाता है this is called floor of the x floor of x it denotes the greatest integer that does not exceed x it denotes greatest integer that does not exceed x और जब आप इस तरह दिखाएंगे ये हो जाएगा this is called ceiling of x this is called ceiling of x and it denotes the least integer that is not less than x इसका मतलब क्या हुआ कि इसका मतलब ये हुआ कि जो floor of x है ये ये किसको indicate करेगा floor of x indicate करेगा greatest integer को और ceiling of x represent करेगा least integer को तो अगर माल लीजे अगर हमने कहा कि से if x is itself अगर x क्या है वो खुदी एक इंटीजर if x is itself an integer ठीक है तो उस case में क्या होगा कि जो floor है वो उसी integer को शोग करेगा तो इसको आप simply लिग floor और ceiling दोनों ही equal होंगे और दोनों किसको शोग करेंगे x को ठीक है तो यह होता है जैसे for example हमने कहा से यहाँ पर कुछ example ले लेते हैं माल लीजे हमने कहा कि इसका हमें floor दिखाना है 3.14 का 3.14 का तो इसका जो floor हो जाएगा वो हो जाएगा 3 या हमने कहा कि माल लीजे हमें under root 5 अंडर root 5 का हमें floor दिखाना है तो इसका floor हो गया 2 फिक है similarly अगर माल यह negative number हमने लिया minus का 8.5 तो इसका जो floor हो जाएगा वो हो जाएगा minus का 9 और अगर यह integer है say 7 तो इसका जो floor हो जाएगा वो हो जाएगा आपका 7 तो main जो purpose होता है floor को represent करने का वो यह होता है ठीक इसी तरह अगर हम ceiling को दिखाएंगे तो माल लीजे हमने कहा कि 3.14 इसकी जो ceiling आएगी इसकी ceiling आएगी 4 अंडरूट 5 की ceiling की हम बात करेंगे अंडरूट 5 इसकी ceiling हो जाएगी 3 ऐसे हमने minus 8.5 की ceiling की बात करेंगे minus का 8.5 यह हो जाएगा आपका minus 8 और similarly अगर हम integer की बात करेंगे 7 तो यह आएगा आपका 7 अगर यानि x क्या है इंटीजर है तो floor और ceiling दोनों equal होंगे वो इस example से भी आपको clear हो गया अब दूसरे तरह के function की हम लोग बात करते हैं second type of function that is called remainder function तो देखे remainder function क्या होता है या modulus arithmetic भी कह लिजेस को तो second हो गया आपका remainder function remainder function में क्या होता है कि let k be any integer and let m be a positive integer then k mod of m ठीक है विल डिनोट दा integer remainder when k is divided by m तो मान लिजे हमने क्या का हमने का के अगर कोई integer है ठीक है और m क्या है let m is a positive integer ठीक तो यह function जो define होगा यह k मॉड एम यह क्या करेगा यह उस remainder की वैलू देगा जब when k is divided by m यानि इस चीच को आप लिजे सकते k is equal to हो जाएगा m q u plus r where जो remainder की value है वो आपकी 0 से m के बीच में होई भी वैलू हो सकती है अब इसको आप example लेके समझे तो जैसे हमने कहा कि suppose कीजे 25 और हमने लिखा modular mod 7 इसकी वैलू कितना आएगी आप 7 से 25 को divide कीजे 7 या 21 बचेगा 4 तो इसका result आ जाएगा 4 similarly आपने कहा कि 25 को आप mod 5 लिखिए 25 को आप 5 से divide करेंगे remainder क्या आएगा 0 तो 0 मिल जाएगा similarly आपने कहा 35 को आप mod 11 लिखिए mod 11 तो 35 को 11 से divide करेंगे 11 या 33 बचेगा 2 इसका result आ जाएगा 2 तो this type of function is called remainder function which gives the remainder of this clear अब उसके बाद next जो आता है आपका third वो हो गया आपका integer and absolute वैलू function third one is integer and absolute वैलू function Integer और Absolute Value function क्या कहता है कि Integer आप जैसे हमने कहा किसे मान लिज़ हमने कहा Int यह हमने Integer function लिखा किसका 3.14 का तो यह हमें क्या result देगा 3 देगा Similarly हमने कहा Integer Under root 5 यह function क्या देगा 2 देगा Similarly हमने कहा Integer मान लिज़ हमें minus का 8.5 तो यह हमको क्या result देगा, यह हमको minus 8 देगा, और अगर हम integer ही देगे, तो हमने का integer अगर 7 देना हमें, तो result हमें 7 मिलेगा, तो यह तो हो गया आपका integer function, अब absolute value function क्या करता है, जैसे हमने का कि इसी को example अगर हम बुले लें, तो हमने का absolute value function, ABS, ठीक है, ABS अगर हम देखेंगे, तो मालीजे हमने ABS किसका निकाला हमने, minus 15 का, जो absolute value आ जाएगी 15, वो देदेगा, यह हमने का ABS हमने निकाला किसका, minus का 3.33 का, तो absolute value मतलब जो magnitude होगा उसका, वो हमें मिल जाएगा, अब मालीजे positive value हम देते हैं, हमने का कि absolute value of 4.44, positive भी है यह, तो हमें यह मिल जाएगा, 4.44, तो यह आपके integer और absolute value function हो गया, और यह सारे function आपके किसी वे algorithm के analysis में, और या computer science के study में, यह extra use होते हैं, उसके बाद क्या आता है, summation, summation, summation जो होता है, उसको हम कैसे denote करते हैं, मालीजे एक, दो, तीन, यह चौथा function हो गया, summation, summation में क्या होता है, simply अगर मालीजे आपके कोई series है, a1 प्लस a2 प्लस a3 अप्टू, aN, ठीक है, तो इसको हम कैसे represent कर सकते हैं, इसको हम represent कर देंगे, ऐसे summation sign लगाएंगे, कोई हमने variable लिया से, j equal to 1 से, n तक, और इसको हम लिख देंगे, aJ, तो, sorry, यह function आपका कहलाएगा, summation function, अब मालीजे यह series हमारी शुरूर, यह aN, plus a, m, plus 1, और up to यह जा रही है, कहां तक, aN तक, इसको अगर हम represent करना होगा, तो हम यहाँ पे केवल, j को, m से start कर देंगे, बाकि सब कुछ ऐसे ही रहेगा, तो यह function जो है, यह summation function कहलाता है, उसके बाद, एक और function जो frequently use होता, यह algorithm के analysis में, वो होता है आपका factorial function, तो अभी दो-तिन function आपके इसमें रहे गए हैं, जो generally use होने वाले function है, एक आपका factorial function, दूसरा है आपका permutation, तीसरा है आपका exponent and logarithmics, इसको हम लोग नेक्स वीडियो lecture में discuss करते हैं, यह lecture काफी lengthy हो जाएगा, इन functions के बारे में आप जाते हैं, जानते रहेंगे, इनके notations के बारे में आप जानते रहेंगे, तो क्या होगा कि आपको काफी आसानी हो जाएगी, अब इसमें यह जो हमने summation function define किया, इसमें जो J है, इस J को क्या बोलते हैं, J is generally called dummy index, this is called dummy index, या कहीं आप इसको dummy index भी बोल सकते हैं, या आप इसको dummy variable भी बोला जाता है, और other later can also be used for dummy variables such as, तो किबल J ही जरूई नहीं है, आप I है, small k है, S है, T है, ये सब dummy variable के लिए आप इन small letters का use कर सकते हैं, तो I hope आपको ये clear हो गया होगा, अगर कोई doubt या confusion है, तो comment line में comment करके पूचिए, और अगर वीडियो content पसंद आ रहा है, तो वीडियो को share कीजिए, like कीजिए, चैनल को subscribe कीजिए, और notification bell को on कर दीजिए, ताकि next video की information आपको तुरन मिल सके, thank you.